दोस्तो आज मैं आपके लिए दुनिया के सबसे ताकतवार मसीन से लेकर कुछ गजब के अविश्का लेकर आया हूँ जो आपको काफी पसंद आने वाले और हाँ अगर आपने अभी तक हमारे चेनल को सब्सक्रेब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्रेब कर ले मौर बार्क इस ताकतवार मसीन का इस्तमाल किसी भी पेड को ग्रेंड करके चारे में बदलने के लिए किया जाता है जिसके उपर लगी क्रेन पेड को उठा कर उसे इसमें रोल कर रहे कंटेनर में डालने का काम करती है वह इसमें लगा बेल्ट उसको क्रेन से भार निकाल कर कट्टा करने का काम करता है निया कासा अगर आपके घर में बच्चे जो बार-बार घर को गंदा करते हैं जिसकी वज़े से आपको उसको साफ करने में काफी दिक्कत आती है तो अब आप इस पावरफुल वेक्यूम की मदर से ना केवल उस जगह पर पोच्चा लगा सकते हो बलकि उसको ड्राइ करके वहाँ पर वेक्यूम क्लीन भी कर सकते हो और आपका काम हो जाने पर आप उसमें मोजूद गंदे पानी को निकाल कर उसको फिर से काम में ले सकते हो विरिक्स लेक्स आप अगर रोजाना को यह इसा काम करते हो जिसके कारण आपके व्रेष्ट में दर्द होने लगता है तो अब आप इस मसाजर की मदर से अपने व्रेष्ट को आराम दे सकते हो जिसके लिए बस आपको इस मसाजर को ओन करके उसे उस जगह पर पहनना होगा जिसके बाद इसमें होने वाला वाइब्रेशन उस जगह के पेन को पूरी तरह से खतम कर देगा जिससे आप चाहे तो अपने सरीर के दूसरे इसो को भी मसाज कर सकते हो मो सोको अगर आप अपने साथ खाने पीने के सामान को केरी करना चाहते हो लेकिन उन पर भार की हवा लगने से खराब होने का डर बना रहता है तो अब आप उसे इस वेक्यूम सिलर की मदर से वेक्यूम पेक कर सकते हो जो केवल कुछी सेकिंड में उसमें मोजूस सारी हवा को उसे भार निकाल देता है जिसके लिए बस आपको उस बेक को इस मसीन के सामने लाकर इसको ओन करना होगा अगर आपको ट्रेवल करने के दोरान आइरन किये हुए कपड़े पेनने पढ़ते लेकिन कई बार आप प्रेस की साइज के बड़े होने के कारण उसको अपने साथ केरी नहीं कर पाते तो अब आप इस कॉमपेक टाइरन स्ट्रीम को अपने साथ कहीं पर भी ले जा सकते हो जिसका छोटा साइज किसी भी जगा पर आराम से सेट हो जाता है जिसको आप ज़रूरत पढ़ने पर इसके उपर लगे बटन को दबा कर इसको काम में ले सकते हो दोस्तो मुझे इस वीडियो को बनाने में काफी मेनत लगी पर आपको इसे लाइक करने में सिर्फ एक सेकिंड लगेगा इसलिए वीडियो को लाइक कर दो और वीडियो के निचे एक लाज बटने उस पर क्लिक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद प्ली सब्सक्राइब करना मत बूलना